जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें अभी अभी Hina Khan को लेकर हॉस्पिटल से सीधा ऐसी बुरी खबर सामने आई है जिसे सुनकर आप जो है हिना के लिए दुआएं मांगने लग जाएंगे हिना की मां की तरह। आखिर क्यों हिना खान के कमरे में, हॉस्पिटल रूम में जो है डॉक्टर भागते भागते जो है आए और हिना को देखकर वो भी हक्के बक्के रह गए। ऐसी गंभीर हालत जो है हिना खान की अचानक देर रात हो गई। कल देर रात बताया जा रहा है कि हिना खान की सांस जो थी अचानक फूलने लगी। ऐसा लगा उन्हें कि मेरी सांसें रुक जाएगी हॉस्पिटल के रूम में। देर रात वो सो रही थी, सोते सोते जो है चिल्लाने लगी, मुझे दर्द हो रहा है, मुझे दर्द हो रहा है सीने में। और हिना खान जो है अचानक देर रात जो है जोर जोर से सांसें लेने लगी और ऐसा लगा उन्हें कि, कि सांस जो है उनकी कुछ ही सेकंड के अंदर रुक जाएगी। ऐसी हालत हो गई थी हिना खान की। आपको बता दें डॉक्टर हिना की हालत देखकर जो है वो भी डर गए। आपको बता दें इमरजेंसी में हिना खान को जो है दिखवाया गया और आपको बता दें हिना खान की हालत जो थी काफी ज्यादा क्रिटिकल थी उस वक्त। इस वक्त भी हिना खान की जो है हेल्थ काफी ज्यादा क्रिटिकल है कि आठ दिन से लगातार हिना खान हॉस्पिटलाइज्ड है, हॉस्पिटल के बेड पर लेटी हुई है हिना खान। और आपको बता दें हिना खान जो है इस वक्त क्रिटिकल कंडीशन में है। लगातार हिना खान की तबीयत देखकर, हेल्थ देखकर जो हिना की माँ भी काफी ज्यादा डरी हुई है, सहमी हुई है। इस वक्त हिना खान की माँ सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से एक ही बात कहते हैं, या अल्लाह मेरी मदद कर, प्लीज मेरी मदद कर, मेरी बेटी को बचा ले। आपको बता दें इस वक्त हिना खान की मां तो दुआएं कर ही रही हैं, साथ ही साथ इस वक्त जो है हिना खान के लिए उनके प्रशंसक भी लगातार हिना को Cancer मुक्त कराने के लिए, जंग से जितवाने के लिए जो है हिना के इस जंग में डट कर खड़े हैं और हिना के लिए लगातार दुआएं प्रार्थनाएं कर रहे हैं। इस वक्त हिना खान की करंट हेल्थ अपडेट की अगर बात करें तो हिना खान इस वक्त हॉस्पिटलाइज्ड है और काफी ज्यादा क्रिटिकल कंडीशन में है। हिना खान पिछले आठ दिनों से लगातार जो है क्रिटिकल कंडीशन में है और हॉस्पिटल हॉस्पिटल में एडमिट है। लेकिन हिना खान कब डिस्चार्ज होंगी हॉस्पिटल से, इस बारे में कोई भी जानकारी अभी तक सामने निकलकर नहीं आई है। जैसे ही सामने आएगी हिना खान के हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने को लेकर हम आपसे जरूर शेयर करेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए हम आपको यही कहेंगे कि हिना खान की मां की तरह आप भी हिना के लिए लगातार दुआएं प्रार्थनाएं करते रहे, अपने ब्लेसिंग्स जो है हिना तक पहुंचाते रहे ताकि हिना खान जल्द से जल्द रिकवर कर सके, ठीक हो सके, इस जंग से जीत सके, इस जंग को लड़ने की हिम्मत मिल सके उन्हें।